भारत माता की आवाज तेलंगाना तक पहुचनी चाहिए भारत माता की आज की विजय अहितिहासिक है अभुद्पुर्व है आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है आज विक्सिद भारत के आहवान की जीत होई है आज आत्म निर्भर भारत के संकल्प की जीत हुई है आज बंचितों को वरियता के विचार की जीत हुई है आज भारत के विकास के लिए रज्जों का विकास इस सोच की जीत हुई है आज इमानदारी पारदर्शिता और सुशाथन की जीत हुई है सभी मतदाताओं को आजर पुर्वक्त नमन करता हुई मतपदेश, राजस्थान और 36 गड़ के लोगों ने भाजपा पर भरपूर्श ने दिखाया है तेलंगना में भी बीजेपी के प्रती समर्थन लगातार बढ़ रहा है यह हम सभी का सवभाज्य है जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है विश्वास मिलता है तो मैं व्यक्तिगत रुप से बनुभाव करता हूँ कि मेरी जिम्मेदारी और अधीक बढ़ जाती है आज भी मेरे मन में यही भाव है मैं अपनी माताओं बेहनों बेटियों के सामने मैं अपनी युवासातियों के सामने मैं अपने किसान भाई बेहनों के सामने मैं अपने गरीब परिवारों के सामने उन्होंने जो निर्ने के जो बड़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नतमस्तक हूँ इस चुनाओं में बेश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिश हुई लेकिन मैं लगातार कह रहा था कि मेरे लिए बेश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ती हमारी युवा शक्ती हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही बेश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबी सी साथी इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साथी इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनाओं में इन चारों जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड मैप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वंचित के मन में भावना है कि चुनाओं वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है यह चुनाओं हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बैन यह सोच कर खुच है कि उसने जीसे वोड दिया वो विजय उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोड मेरे विजय का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विख्सित राष्ट देखना चाहता है साथियो मैं आज विशेज रुप से देश की नारी शक्ति का अभिनंदन करूंगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुझावों में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का पर्चम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कबच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुक्सान नहीं पहुचा सकते आज नारी शक्ति बंदन अधिनियम ने देश की माताओ बेहनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नहीं बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा नारी सम्मान नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्सों में भाजपाने, उन्तक, टॉयलेट, बिजली, गैस, नल से जल, बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजेपी घर परिवार में समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढ़ाने के लिए उन्हें रोजगार, स्वरोजगार के नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास बीजेपी के विकास मोडेल का एक महत्वपून स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओने बहनों बेटियों ने एक प्रकार से भाजब का के विजए की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपूर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्नता से देश की हर बहन बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाजब आप बीजए पी ने किये हैं वो शत्र प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियो चुझाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है देश का युआ सिर्फ और सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युआओं के खिलाब काम किया है वो सरकारे सत्ता से बहार हुई है चाहे राजस्तान हो चाहे राजस्तान हो या तेलंग ना हो ये सारी सरकारे पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम ये हुआ कि इन तीनों ही राज्यों में सत्ता में बैटे दल अब सरकार से बहार है आज देश के युवा में ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है कि बीजेपी ही उसकी आकांशाय समझती है उसके लिए काम करती है बेश का युवा ये जानता है कि बीजेपी की सरकार युवा हितेसी होती है युवाओं के लिए नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों आदेश का आदिवासी समाज में अब खुल कर अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है जो कॉंग्रेस की नीतियों की वजह से साथ दसक तक पीछे रहा जिसे आउसर नहीं दिये गए इनकी जनसेंगे आज दस करोड के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव परणामा बे भी ये देखा है जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने MP 36 गड और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांची है और उन्हें बरोसा है इस आकांच्छा को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनो मैं आज हर राज्य के भाजपा कार करताओं की भी